हेलो गाइस, तो हम चैप्टर 8 डिस्कस कर रहे थे फ्रॉम hc.verma, और वो चैप्टर का नाम है work and energy, और हम एक्चुअली एक्सरसाइज क्वेश्चंस डिस्कस कर रहे थे। तो उसी के कंटिन्यूएशन में ये वीडियो है जहाँ पे हम अभी क्वेश्चन नंबर 30, 31 और 36 डिस्कस करेंगे from the same hc.verma exercise problems. तो अभी एक्सरसाइज प्रॉब्लम्स काफ़ी बाकी है गाइस, तो अभी आगे की वीडियोस काफ़ी एक्सरसाइज प्रॉब्लम्स के ही होंगे, तो आप बहुत ही अच्छे से देखना इन वीडियोस को और कॉन्सेप्ट सीखना, क्योंकि इन एक्सरसाइज प्रॉब्लम्स में काफ़ी अच्छे अच्छे कॉन्सेप्ट्स इन्वॉल्व हैं और मैं उन सारे कॉन्सेप्ट्स को अच्छे तरीके से कवर कर रहा हूँ इन वीडियोस में। तो गाइस चलो इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहला क्वेश्चन ये है, the two blocks in an Atwood machine have masses 2 kg and 3 kg। सबसे पहला ये टर्म देखो, Atwood machine है, आपको पता होना चाहिए what is this Atwood machine. तो बेसिकली ज़्यादा ड्वेल करने की ज़रूरत नहीं है। Atwood machine को आप ऐसे जानो कि एक पुली होता है ऐसा, और उस पुली के दो तरफ ऐसे मासेस होते हैं एक स्ट्रिंग से लटके हुए, कुछ ऐसा। एक मास ज़्यादा होता है, एक मास कम होता है, कुछ ऐसा होता है Atwood machine. So this is basically known as the Atwood machine. तो ये आपको पता होना चाहिए कि Atwood machine क्या है। एग्जाम में ऐसे डायरेक्ट लिखा आ सकता है Atwood machine, तो आपको पता होना चाहिए। So this is what Atwood machine. अब चलो क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। सबसे पहले एक Atwood machine बना लेता हूँ मैं। तो this is basically the Atwood machine, और उसमें जो मासेस दी गई है ब्लॉक्स की वो 2 kg और 3 kg है। तो क्योंकि देखो ये ज़्यादा नीचे जा रही है, मतलब इधर हेवियर साइड है, this is the heavier side, तो इसको मैं 3 kg लिखता हूँ, और ये ऊपर है तो this is the lighter side, इसको मैं 2 kg लिखता हूँ। तो ऐसा देखो इनिशियली क्या होगा कि ये दोनों मासेस सेम ऐसे लेवल पे रहेगी। इनिशियल मैं दिखाता हूँ, this is after some time, और इनिशियली कुछ ऐसा अरेंजमेंट होगा अपने पास। इनिशियली दोनों मास सेम लेवल पे होगी, this is 3 kg and this is 2 kg। उसके बाद क्या होगा, क्योंकि ये 3 kg जो है वो हेवियर है, तो ग्रेविटेशनल फोर्स मतलब जो वेट होगा इसका 3g वो ज़्यादा होगा 2g से, इसलिए ये ऐसे नीचे मूव करेगा और ये ऐसे ऊपर मूव करेगा with the same acceleration guys. Same acceleration होगा, क्यों? क्योंकि जो स्ट्रिंग है वो एक ही है, एक ही स्ट्रिंग इन दोनों मासेस से जुड़ा है और पुली frictionless है, तो ये सब हमें पता है। तो क्या होगा कि सेम एक्सेलरेशन इन दोनों मासेस की होगी, जिससे ये 3 kg नीचे जाएगा और जिससे ये 2 kg ऊपर जाएगा। कह रहा find the work done by gravity during the fourth second after the system is released from rest. System को रेस्ट से रिलीज किया गया, तो देखो ये इनिशियल है, this is what our initial position. यहाँ से सिस्टम को जो है रेस्ट से रिलीज किया गया फ्रॉम दिस इनिशियल पोजीशन। तो 3 kg की नीचे जाने की टेंडेंसी है, 2 kg की ऊपर की, ड्यू टू इट्स वेट, इनके वेट्स के कारण। तो हमें बोल रहा है कि find the work done by gravity during the fourth second. तो गाइज ये थोड़ा सिंपल नहीं है, मतलब सिंपली आप इसको निकाल नहीं सकते। फोर्थ सेकंड पूछ रहा है, फोर्थ सेकंड नहीं पूछ रहा है, फोर्थ सेकंड पूछ रहा है। फोर्थ सेकंड में कितना वर्क डन करेगा gravity. तो फोर्थ सेकंड के लिए आप कैसे निकालोगे? वेल, ये न्यूटन्स लॉज वाले चैप्टर में भी ऐसे क्वेश्चंस देखने को मिलते हैं जहां पे एक पर्टिकुलर सेकंड के बारे में क्वेश्चन होता है, fourth second, fifth second, six second, third second ऐसा। तो यहाँ पे भी कुछ उसको कनेक्ट किया गया है इस क्वेश्चन के साथ।
तो फोर्थ सेकंड में आपको क्या करना है, पूरे फोर सेकंड का पहले निकालो work डन और उसके साथ माइनस कर दो पूरे थ्री सेकंड का work डन, ऐसा कुछ करना पड़ेगा। तो फोर सेकंड के work डन को आप माइनस करोगे थ्री सेकंड के work डन से, तो आपको एग्जैक्टली फोर्थ सेकंड का work डन निकल जाएगा बाय gravity. तो ऐसा कुछ कॉन्सेप्ट्स इन्वॉल्व है। अभी क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे तो और भी क्लियर होगा। तो सबसे पहले तो मैं चलो इस डायग्राम को लेके चलता हूँ यहाँ पे। तो इस पर अगर मैं फोर्स दिखाऊँ तो ये थ्री जी होगा, ये टेंशन होगा, टेंशन भी सेम होगा क्योंकि स्ट्रिंग सेम है। This is tension and this is two G. मैं अज्यूम कर रहा हूँ कि ये जो एक्सेलरेशन है वो ए है, ए एक्सेलरेशन से ये नीचे और ये ऊपर जा रहा है। तो ऐसे हम प्रोसीड कर रहे हैं गाइस। तो ये मैं ऐसे क्यों प्रोसीड कर रहा हूँ, इससे हमारी work डन में क्या बेनिफिट होगी, work done by gravity कैसे निकलेगा? वेल, देखो work done by gravity निकालना है तो आपको पता है it is somewhat related to M G H, keeping the signs apart, मतलब साइन फिर होगा माइनस प्लस, वो देख लेंगे दोनों ब्लॉक्स के लिए क्या होगा। जब gravity और डिस्प्लेसमेंट सेम डायरेक्शन में होगी प्लस, जब ऑपोजिट डायरेक्शन में होगी माइनस, तो वो तो हम देख लेंगे। बट जो अपना work डन का जो मैग्नीट्यूड है वो एम जी एच होगा। तो एम और जी तो हमें पता है, ये एच की लड़ाई है यहाँ पे, एच हमें देखना है कि कैसे आएगा। तो एच आने के लिए हम क्या करेंगे, इक्वेशंस ऑफ मोशन अप्लाई करेंगे। इक्वेशंस ऑफ मोशन के लिए हमें पहली चीज दी गई है कि system is release from rest, मतलब यू जीरो. दूसरी चीज हमें क्या पता है, ये टाइम पता है, हमें फोर्थ सेकंड के लिए निकालना है। तो एक बार t is equal to four second के लिए निकालना पड़ेगा आपको, और एक बार t is equal to three second के लिए निकालना पड़ेगा, और दोनों को फिर माइनस करना पड़ेगा, ऐसा कुछ। तो टाइम भी हमारे पास है। तीसरी चीज़ जो हमें चाहिए एक्सेलरेशन। तो ये एक्सेलरेशन के लिए मैं ये ऐसे सिस्टम को अज्यूम किया हूँ अलग अलग फोर्सेस के साथ। तो चलो प्रोसीड करते हैं फिर। तो जब मैं इक्वेशंस लिखूंगा ऐसा, तो सबसे पहले थ्री के जी मास के लिए लिखूंगा, तो three G minus of T that is equal to what, three into A. Similarly जब टू के जी वाले के लिए लिखूंगा तो T minus of two G that is equals to two into A, ऐसा होगा। ये दो इक्वेशंस आएंगी, इन दोनों इक्वेशंस को आप ऐड करो तो क्या होगा, जी, देखो three G minus of two G G और टी टी कैंसिल आउट हो जाएगा, that is equals to three plus two क्या होगा, फाइव ए। तो यहाँ से ए कितना आया अपने पास, जी अपॉन फाइव, इतना मीटर्स पर सेकेंड स्क्वायर अपने पास ए आया। तो ए भी अपने पास अब आ गया, कितना आया, जी अपॉन फाइव। तो अपने पास अब जितनी पैरामीटर्स चाहिए वो अपने पास आ गई। अब चलो प्रोसीड करते हैं आगे। तो देखो यहाँ पे जो दिया हुआ है कि फोर्थ सेकंड में आपको निकालना है, find the work done by gravity, तो आपको ऐसा देखना पड़ेगा कि फोर्थ सेकंड में एच कितना है, फोर्थ सेकंड में एच जो है वो कितना है, मतलब फोर्थ सेकंड में थ्री के जी मास और टू के जी मास कितना डिस्प्लेस कर रहा है, वो हमें देखना है। तो वो डिस्प्लेसमेंट के लिए अगेन हम पहले क्या करेंगे, u is equal to zero और t is equal to four second लेंगे पहले, और जो अपने पास a है that is g upon five, और दूसरी बारी क्या लेंगे, u zero ही है, t को थ्री सेकेंड लेंगे और acceleration same g upon five. तो ये दोनों पहले आप इंडिविजुअली निकालो। तो यहाँ से कितना आएगा अपने पास, h में डायरेक्टली लिखता हूँ is equals to U T that is zero, half into A is g upon five into T square, four times four is sixteen, ये आएगा ये वाला। और यहाँ से एच निकालोगे तो U T again zero, half into G upon five into three times three is nine. तो ये आ गया अपना एच वन, ये आ गया अपना H two. H one H two में बोलूँ तो, तो एच वन क्या है, फोर सेकेंड का है, एच टू क्या है, थ्री सेकेंड का है। तो जब आप H one minus H two करोगे तो आपको एग्जैक्टली पता चलेगा कि फोर्थ सेकेंड में कितनी डिस्प्लेसमेंट हो रही है। फोर्थ सेकेंड डिस्प्लेसमेंट आएगा यहाँ से अपने पास एग्जैक्टली। तो यहाँ से आपको ये दोनों माइनस करना पड़ेगा, H one minus H two करना पड़ेगा। तो वो करोगे तो half multiplied by G upon five तो कॉमन आ गया, सिक्सटीन माइनस ऑफ नाइन करना पड़ेगा आपको। ये देखो यहाँ से आप देख सकते हो ये। तो ये जब आप निकालोगे तो ये कुछ ऐसा आएगा, half multiplied by G upon five multiplied by sixteen minus nine is what, seven. तो ये अपने पास कुछ ऐसा निकल कर आया। इसको और मैं सॉल्व करूँ तो सेवन जी अपॉन टेन ऐसा आया अपने पास। So this is basically the displacement during the fourth second, during the exact fourth second में इतनी डिस्प्लेसमेंट हुई है सेवन जी अपॉन टेन। तो अभी अपने पास डिस्प्लेसमेंट भी है। अभी चलो आगे बढ़ते हैं। तो डिस्प्लेसमेंट अपने पास कितनी है, सेवन जी अपॉन टेन है। बट यहाँ पे आप अगर इस डिस्प्लेसमेंट को ध्यान से देखो गाइस, तो थ्री के जी मास है जो वो इतनी डिस्प्लेसमेंट नीचे करेगा ये फोर्थ सेकंड में, और टू के जी मास इतनी ही डिस्प्लेसमेंट ऊपर करेगा फोर्थ सेकंड में। ये तो क्लियर है क्योंकि आपको मोशन पता है, Atwood machine जो है उसकी मोशन की टेंडेंसी पता है। जो मास ज़्यादा भारी है, जिस मास की ज़्यादा वेट है वो ऑब्वियसली नीचे जाएगा और जो लाइटर है वो ऊपर जाएगा, इसमें तो कोई डाउट नहीं होना चाहिए। तो ये जो थ्री के जी मास है वो डिस्प्लेसमेंट नीचे करेगा सेवन जी अपॉन टेन, कब, ड्यूरिंग द फोर्थ सेकंड, और टू के जी जो है वो ऊपर करेगा सेवन जी अपॉन टेन, कब, ड्यूरिंग द फोर्थ सेकंड। तो उस चीज़ को ध्यान में रखते हुए हमें ये work done by gravity निकालना है। तो अब क्या देखना है आपको, जो डिस्प्लेसमेंट के डायरेक्शन है, सबसे पहले थ्री के जी मास के लिए देखता हूँ, डिस्प्लेसमेंट की डायरेक्शन किधर है, नीचे, gravity किधर है, नीचे, मतलब क्या ये पॉजिटिव होगा। सिमिलरली टू के जी मास के लिए देखो तो डिस्प्लेसमेंट का डायरेक्शन किधर है, ऊपर, बट gravity किधर है, नीचे, तो यहाँ पे नेगेटिव होगा। तो एक पॉजिटिव में आ रहा है work डन, एक नेगेटिव में आ रहा है work डन। अभी मैग्नीट्यूड निकालते हैं, ये कितना है, एम जी, मतलब three G multiplied by H, H is कितना, सेवन जी अपॉन टेन, तो this is positive. Minus two K G के कारण देखो तो एम कितना है, two G multiplied by seven G upon ten. तो ये देखो माइनस मैंने क्यों लगाया, क्योंकि ये नेगेटिव है, प्लस है यहाँ पे इसलिए पॉजिटिव लगाया। तो इन दोनों को जब आप डिफरेंस करोगे तो ये यहाँ से कितना आ जाएगा, seven G upon ten common है, एक और जी है उसको भी कॉमन ले सकते हैं, and three minus two is what, one. तो ये कितना आएगा, seven G square upon ten, इतना अपने पास आंसर होगा। और जब आप seven G square upon ten को सॉल्व करोगे तो ये आपके पास निकल कर आएगा sixty seven point two two eight that much joules, जिसको अप्रॉक्सीमेटली हम लिख सकते हैं सिक्सटी सेवन पॉइंट टू जूल्स लिख सकते हैं। तो दैट इज द आंसर। तो गाइज देखो ये बहुत ही ऐसा नहीं था कि बहुत ही बेसिक क्वेश्चन था या बहुत ही एडवांस क्वेश्चन था, इसको इंटरमीडिएट लेवल क्वेश्चन हम बोल सकते हैं। सबसे पहले आपको Atwood machine पता होनी चाहिए इस क्वेश्चन में कि क्या होता है एक्चुअल में Atwood machine.
फिर कुछ कॉन्सेप्ट्स हैं जो न्यूटन्स लॉज से आपको पता होना चाहिए, जैसे फोर्थ सेकंड के डिस्प्लेसमेंट को कैसे निकालो। सबसे पहले तो आपको कनेक्ट करना आना चाहिए कि फोर्थ सेकंड का यहाँ पे हमें क्या चाहिए, क्योंकि find the work done by gravity during the fourth second लिखा है। आपको पता है work डन का एक्सप्रेशन क्या होता है जब gravity से हम डील करते हैं, तो that is M G H and nothing. तो एम जी एच तो आपको एच चाहिए, डिस्प्लेसमेंट चाहिए फोर्थ सेकंड में, तो वो कैसे निकालोगे वो आपको पता होना चाहिए फ्रॉम द न्यूटन्स लॉज। तो यहाँ पे देख रहे हो दो तीन कॉन्सेप्ट्स ऐसे इन्वॉल्व है। Atwood machine भी न्यूटन्स लॉज से है, फोर्थ सेकंड भी न्यूटन लॉज से है, और work डन वाला कॉन्सेप्ट इस चैप्टर से है। तो ये बहुत सारे कॉन्सेप्ट्स इन्वॉल्व है गाइस, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन था ये। अभी चलो नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन अगेन देखो, ये न्यूटन्स लॉज से आप बोल सकते हो कनेक्टेड है, क्योंकि अगेन हम यहाँ पे पुली, ब्लॉक्स ये सब अरेंजमेंट देख रहे हैं। क्वेश्चन क्या है, consider the situation shown in figure. ऐसा कुछ सिचुएशन है figure में, the system is released from rest. Again system is released from rest, u is basically zero, and the block of mass 1 kg, this one, is found to have a speed of 0.3 meters per second after it has descended through a distance of 1 meter. Okay, मतलब 1 kg के ब्लॉक के बारे में अगर मैं बात करूं कंप्लीटली, तो जब ये x is equal to 1 meter travel किया, x किधर नीचे, नीचे के डायरेक्शन में, तो उसकी जो स्पीड है इस टाइम पे जब वो 1 मीटर ट्रैवल कर गया तो कितनी स्पीड है, 0.3 मीटर्स पर सेकेंड की स्पीड है। ये हमें गिवन है, बस इतनी सी बात गिवन है और बोल रहा है find the coefficient of kinetic friction between the block and the table. अभी kinetic friction की बात कर रहा है between the block and the table, तो kinetic friction कहाँ है, यहाँ तो बात नहीं करेगा वो, टेबल यहाँ है अपने पास तो यहाँ की बात करेगा, यहाँ पे कुछ kinetic friction लगेगा ऐसे म्यू के इंटू नॉर्मल। अब मैं इसी डायरेक्शन में क्यों लगा रहा हूँ, क्योंकि जब वन के जी ब्लॉक नीचे मूव करेगा ऐसे, तो ऑब्वियसली इस पे जो टेंशन होगा वो कुछ ऐसा होगा टेंशन जो उसको इधर मूव करने पे मजबूर करेगा फोर के जी वाले ब्लॉक को। तो जब ये इधर मूव करेगा फोर के जी वाला ब्लॉक, तो ऑब्वियसली फ्रिक्शन जो है वो पीछे लगेगी, और क्योंकि ये मूव कर रहा है मोशन में है, इसलिए kinetic friction. क्वेश्चन में डायरेक्टली गिवन है coefficient ऑफ kinetic friction. तो ये टेंशन है, सबसे पहले मैं सारे फोर्सेस दिखाता हूँ। This will also be the tension, ये भी टेंशन, और ये कितना होगा टू टी। और अगर इस ब्लॉक के पर्सपेक्टिव में देखो तो ऐसे ऊपर के डायरेक्शन में टू टी। देखो मैं क्या किया हूँ, नीचे जब टू टी लगाया हूँ तो इस पुली पे लग रहा है, क्योंकि ये टी और ये टी उस पुली पे दिखाया हूँ मैं, लेकिन जो ये ऊपर वाला टू टी दिखाया हूँ ये इस ब्लॉक पे दिखाया हूँ, वन के जी वाले ब्लॉक पे। और दूसरा फोर्स क्या लगेगा इस पे, वन जी, और इस पे फोर्स दिखाऊँ तो नीचे फोर जी और ऊपर नॉर्मल, और यही जो नॉर्मल है ये नॉर्मल को मैं यहाँ लिखूंगा। नॉर्मल इज बेसिकली क्या है यहाँ पे फोर जी, ये तो डाउट नहीं होना चाहिए आपको, नॉर्मल इज बेसिकली फोर जी और यही नॉर्मल ये वाला है। तो हम coefficient ऑफ kinetic friction कैसे निकालें between the block and the table, इतनी सारी चीज़ें गिवन है हमारे पास। तो देखो यहाँ मैं दो मेथड बताऊंगा आपको, method one and method two. Method one बताऊंगा एंड मेथड टू बताऊंगा निकालने के लिए। सबसे पहले मेथड वन की बात कर लेते हैं। मेथड वन में कंप्लीटली इस चैप्टर के कॉन्सेप्ट्स को यूज़ करूंगा, मेथड टू पुराने वाले चैप्टर के कॉन्सेप्ट को यूज़ करूंगा। तो मेथड वन सबसे पहले अगर मैं बताऊं तो देखो यहाँ पे आप कैसे अप्रोच करोगे। हमें निकालना क्या है, coefficient ऑफ kinetic friction निकालना है between the block and the table.
आपके पास क्या क्या चीज़ें गिवन है? आपके पास गिवन है कि वन के जी ब्लॉक कितना नीचे जा रहा है, एक्स गिवन है, कितना डिस्प्लेस कर रहा है नीचे, और उतनी डिस्प्लेसमेंट के बाद इसकी वेलोसिटी कितनी है, ये गिवन है हमारे पास। मेथड वन में भी एक्चुअली पुराने कॉन्सेप्ट्स यूज़ करने होंगे हमें, बट नए कॉन्सेप्ट यूज़ करने होंगे, और मेथड टू में कंप्लीटली हम पुराने कॉन्सेप्ट यूज़ करेंगे, ये मेरा मतलब था एक्चुअली में। तो जब एक ब्लॉक का आपको गिवन है डिस्प्लेसमेंट, एक ब्लॉक का आपको गिवन है वेलोसिटी, आप दूसरे ब्लॉक की डिस्प्लेसमेंट और वेलोसिटी का रिलेशन कैसे निकालोगे इस टाइप के केस में? मैं पहले भी बता चुका हूँ, जब ये पुली और ऐसा ब्लॉक का अरेंजमेंट होता है तो आप दो ब्लॉक्स के बीच में कैसे रिलेशनशिप निकालते हो, ये मैं बता चुका हूँ। तो उसको देखो, मैं फिर से एक बार रिपीट करता हूँ। मेथड वन की बात कर रहे हैं हम। तो यहाँ पे जो टेंशन लग रहा है वन के जी वाले ब्लॉक पे वो टू टी है, तो टू टी मल्टीप्लाइड बाई आप एक्स वन कर दो। वन के जी वाले ब्लॉक को मैं एक्स वन लिख रहा हूँ, and that is equal to, अभी मैं इक्वल टू लिख रहा हूँ क्यों? क्योंकि मुझे साइंस की परवाह नहीं है कि कौन सा साइन होगा, प्लस होगा माइनस होगा, इसका मुझे परवाह नहीं है, क्योंकि मुझे साइंस पहले ही पता है, मैं पहले ही डायरेक्शन एज्यूम कर चुका हूँ, ये देखो। तो इसीलिए मैं डायरेक्टली इक्वल टू लिख रहा हूँ। अगर साइन नहीं पता करता तो मैं यहाँ पे प्लस में लिखता, और फिर बाद में वैसे अज्यूम करके चलता है इनिशियली, और बाद में साइन आंसर में खुद ही प्लस माइनस आता। तो वो मैं डिस्कस कर चुका हूँ, आप फिर से लेक्चर्स देखना न्यूटन्स लॉज वाले मेरे, कि कैसे ऐसे रिलेशनशिप मैं डिस्कस किया था ये वाला वहाँ पे। तो मैं भी डायरेक्टली इक्वल टू लिख रहा हूँ। यहाँ पे एक टेंशन है हमारे पास, टेंशन मतलब एक tension in the in the sense कि वन इंटू टी है, वहाँ पे टू इंटू टी था, तो जस्ट मैं टी लिख रहा हूँ multiplied by x two, x two नहीं एक्स फोर बोलूँगा क्योंकि फोर के जी है। तो यहाँ से टी टी कैंसिल आउट हो गया, तो जो रिलेशनशिप निकला that is two x one is equal to x four, मतलब टू टाइम्स एक्स वन, जो एक्स वन एक्चुअली डिस्प्लेस कर रहा है वन मीटर, उसको आप टू टाइम्स करोगे तो उतना ही डिस्प्लेसमेंट फोर के जी करेगा। तो एक्स वन कितना है हमारे पास, वन है, ये गिवन है, तो टू इंटू वन करोगे that is equal to x four, मतलब एक्स फोर की डिस्प्लेसमेंट कितनी होगी, टू मीटर्स होगी। इसका मतलब क्या है कि जब वन के जी ब्लॉक वन मीटर नीचे मूव करेगा तो फोर के जी ब्लॉक उतने ही टाइम में टू मीटर मूव करेगा इन द फॉरवर्ड डायरेक्शन, ऐसे ये इधर ऐसा टू मीटर मूव करेगा, जो एक्स फोर होगा दैट इज टू मीटर। ये पहला रिलेशन निकला। फिर दूसरा रिलेशन क्या करोगे आप, जो एक्स वन एक्स फोर लिखा हुआ है उसको आप एक बार डिफ्रेंशिएट कर दोगे। तो जब left hand side right hand side दोनों ही एक बार आप डिफ्रेंशिएट करोगे डिस्प्लेसमेंट को, तो क्या आएगा आपके पास, वेलोसिटी आएगी। तो two v one is equal to v four हो जाएगा। Similarly two a one is equal to a four हो जाएगा। एक्सेलरेशन की भी सेम आप ऐसे लिख सकते हो, two a one is equal to a four. Double differentiation, जो डिस्प्लेसमेंट है उसको डबल डिफ्रेंशिएट करोगे तो एक्सेलरेशन आ जाएगा हमारे पास, ये तो हम जानते हैं फ्रॉम द कैलकुलस। तो two v one is equal to v four है, वी वन पता है आपको कितना है, पॉइंट थ्री है, तो उसमें टू मल्टीप्लाई कर दोगे पॉइंट थ्री में तो कितना आएगा, that is nothing but v four. तो वी फोर कितना आया अपने पास, पॉइंट सिक्स मीटर्स पर सेकेंड आया। तो ये कितना आया यहाँ पे, वेलोसिटी जो आया वो पॉइंट सिक्स मीटर्स पर सेकेंड आया। तो एक के रिलेशनशिप से हम दूसरे को निकाल सकते हैं यहाँ पे।
ये एक ट्रिक था इस क्वेश्चन में, मतलब ये समझने वाली चीज़ थी कि एक का ही डिस्प्लेसमेंट, एक का ही वेलोसिटी क्यों गिवन है आफ्टर सम पर्टिकुलर इंटरवल, ऐसा क्यों गिवन है? क्योंकि आप वहाँ से दूसरे की आराम से निकाल सकते हो डिस्प्लेसमेंट और velocity by using these kind of relationship. तो अभी हमें पता चल गया इन दोनों ही के केस में। अभी चलो नेक्स्ट प्रोसीड करते हैं आगे। अभी आगे प्रोसीड करोगे तो अभी तक हमने ये नहीं पता लगा पाया कि coefficient ऑफ kinetic friction आप निकालोगे कैसे between the block and the table. तो जब भी देखो फ्रिक्शन की बात हो रही है और ऐसा कुछ सिस्टम गिवन है तो आपको हमेशा work डन के बारे में सोचना है। एक दिमाग आप हमेशा work डन पे रखना कि work डन की बात कहीं ना कहीं ऐसे जुड़ी हुई होगी, मतलब क्वेश्चन पे आप एक बार लेकर चलना, एक कहीं ना कहीं दिमाग में ऐसा सोच कर चलना कि work डन आपको अज्यूम करना है। तो यहाँ पे भी देखो kinetic friction के बारे में बात हो रही है तो मैं पहले से ही work डन के बारे में अज्यूम करके चल रहा हूँ कि work डन को मैं कहाँ से इन्वॉल्व करूँ यहाँ पे कि मुझे kinetic friction मिले। तो उसके लिए मैंने क्या सोचा कि ये फोर के जी मास, ये वन के जी मास, ये पुली, ये स्ट्रिंग, इन सारे को सिस्टम लेता हूँ अपार्ट फ्रॉम द टेबल। उसके बाद मैं क्या करता हूँ, इन सारे सिस्टम पे work डन देखता हूँ कौन कौन सी फोर्सेस कर रही है और उस work डन को मैं चेंज इन kinetic energy के इक्वल कर दूंगा। That is what, this is nothing but work energy theorem की बात मैं कर रहा हूँ, work energy थ्योरम की एप्लीकेशन की बात मैं कर रहा हूँ यहाँ पे, क्योंकि work energy थ्योरम सारे ही टाइप के फोर्सेस पे वैलिड है, हम देख चुके हैं, internal force, external force, conservative, non conservative, किसी भी फोर्सेस पे वैलिड है, तो आप इसको कहीं भी लगा सकते हो। इसलिए मैं यहाँ पे सोच के रखा है इसको कि work डन लगाते हैं हम, that is work energy theorem लगाते हैं हम, work done is equals to change in kinetic energy. तो क्योंकि देखो kinetic energy चेंज हमें अभी पता चल जाएगा। इनिशियली दोनों ही सिस्टम को रेस्ट से रिलीज किया गया, मतलब जो के आई है that is zero, K initial zero, और के फाइनल हमें दोनों का पता है, वी फोर भी पता है और वी वन भी पता है। वी वन कितना है अपने पास, that is point three metres per second, ये भी पता है हमें। और work डन यहाँ पे कौन कौन से फोर्सेस करेंगे, kinetic friction की बात करिए मतलब फ्रिक्शन है, तो एक तो फ्रिक्शन work डन करेगा और दूसरा gravity तो कहीं नहीं गया, gravity तो work डन करेगा ही करेगा, बट gravity क्या फोर के जी वाले मास पे work डन करेगा? नहीं करेगा। क्यों? क्योंकि उसकी जो हाइट है, मतलब जिस सरफेस पे है वो, जिस हाइट पे है वो, वो हाइट चेंज नहीं हो रहा है, वो हाइट इज कांस्टेंट। देखो फोर के जी इसी हाइट पे, इसी टेबल पे है, बट वन के जी नीचे ऊपर जा रहा है, अगेंस्ट द gravity वो मूव कर रहा है, बट फोर के जी एक पर्टिकुलर हाइट पे है, वो चेंज नहीं कर रहा अपना हाइट, डिस्प्लेस नहीं कर रहा है। तो डिस्प्लेसमेंट नहीं हो रही तो gravity work डन वहां पे जीरो होगी फोर के जी के केस में, बट वन के जी के केस में होगा। क्यों? क्योंकि वो gravity के हित में, मतलब gravity के डायरेक्शन में डिस्प्लेसमेंट कर रहा है नीचे, दैट इज वन मीटर, वो गिवन है हमारे पास। तो दो टाइप की work डन हमें दिख गई यहाँ पे। सबसे पहले वन के जी के केस में देखोगे आप तो एम जी एच लिखता हूँ, पॉजिटिव होगा क्योंकि नीचे मूव कर रहा है, gravity के डायरेक्शन भी नीचे है, तो एम जी इंटू एच कितना है, दैट इज वन मीटर्स, ये गिवन है हमारे पास वन मीटर्स। यहाँ पे देखो डिस्टेंस गिवन है, तो एक work डन ये हो गया। दूसरा फ्रिक्शन के कारण work डन हो गया, तो फ्रिक्शन के कारण work डन जो होगा वो नेगेटिव होगा। तो नेगेटिव कैसे लिखूं मैं फ्रिक्शन के कारण work done? Frictional force that is mu K into normal, that is force, force into displacement. अभी डिस्प्लेसमेंट कितनी है यहाँ पे, तो डिस्प्लेसमेंट टू मीटर है, वो हम निकाल चुके हैं। टू मीटर्स कैसे है? वेल, जब इसकी एक मीटर नीचे जा रहा है ये वन के जी, तो ये कितना जा रहा है फोर के जी वाला, टू मीटर्स जा रहा है। ये हमें निकाल चुके हैं ये हम कि टू मीटर्स कैसे जा रहा है। तो इसलिए ये डिस्प्लेसमेंट कितनी हुई, टू मीटर हुई, और तभी हम फ्रिक्शनल फोर्स का वर्क डन इतने ही मीटर्स के लिए कंसिडर करेंगे। तो ये दोनों वर्क डन यहाँ पे था जो कि इंपॉर्टेंट था, और that is equal to kinetic energy final minus kinetic energy initial. Kinetic energy initial zero है, ये हमने देखा क्योंकि इनिशियली सिस्टम को रेस्ट से रिलीज किया जा रहा है। काइनेटिक एनर्जी फाइनल क्या होगा, वेल उसके लिए आपको दोनों की वेलोसिटी मालूम है। तो सबसे पहले वन के जी वाले मास के लिखूंगा तो half into mass that is one into v square that is point three square plus half into four K G वाले के लिए फोर इंटू पॉइंट सिक्स स्क्वायर, ये हो गया। यहाँ से आप अगर म्यू के को कैलकुलेट करोगे, क्योंकि नॉर्मल की वैल्यू भी आप डाल दोगे यहाँ से, दैट इज फोर जी, तो यहाँ से म्यू के जो आएगा वो अप्रॉक्सीमेटली कितना आएगा, पॉइंट वन टू आएगा, अप्रॉक्सीमेटली पॉइंट वन वन सिक्स ऐसा कुछ आएगा। तो that is approximately equal to point one two, ये आएगा यहाँ से, आप इसको सॉल्व कर लेना। तो ये तो मेथड वन था जहाँ पे मैंने वर्क एनर्जी थ्योरम का यूज़ करके जो है वो kinetic friction coefficient निकाला मैंने। ये बहुत ही बेहतरीन तरीका है ये निकालने का, क्योंकि आपकी देखो यहाँ पे सोच जो है वो इस लेवल तक होनी चाहिए कि आप कैसे कनेक्ट करो डॉट्स को, how to connect the dots. आप कहाँ से रिलेशनशिप निकालोगे जब एक की डिस्प्लेसमेंट गिवन है, वहाँ पे एक की वेलोसिटी गिवन है, तो दूसरे की डिस्प्लेसमेंट वेलोसिटी निकालनी आनी चाहिए आपको। उसके बाद फिर वर्क एनर्जी थ्योरम तक कैसे आप पहुँचोगे, आपको कहीं ना कहीं दिमाग में वैसे रख के चलना पड़ेगा, क्योंकि क्वेश्चन यहाँ पे कहीं हिंट नहीं दिया आपको, वर्क डन के बारे में लिखा भी नहीं है, और आपको coefficient of kinetic energy directly पूछ दिया गया है, तो वहाँ से आपको दिमाग में कहीं ना कहीं वैसे लेकर चलना होगा। तो ये गाइज मेथड वन के बारे में था। अभी चलो मेथड टू देखते हैं। मेथड टू जो है गाइज वो बहुत ही सिंपल है। वहाँ पे आपको क्या करना है, सबसे पहले एक्सेलरेशन निकालना है। उससे भी पहले आप इक्वेशन लिखो, उसके बाद देखते हैं कि एक्सेलरेशन कैसे निकालेंगे हम। तो सबसे पहले वन के जी वाले ब्लॉक के लिए आप इक्वेशन लिखोगे तो इसकी टेंडेंसी नीचे जाने की, इसकी राइट साइड जाने की है, तो हम ऐसे लिख सकते हैं one g minus of two T that is equals to one into A one. ये क्या है, ए वन है। वैसे ही फोर के जी के लिए लिखोगे तो क्या लिखोगे, T minus of mu K into normal, ये फोर्स हो गया अपने पास, that is equals to four into A two. ये दो इक्वेशन अपने पास है, this is equation number one and this is equation number two. अब आपको ए वन ए टू के बीच का रिलेशनशिप भी पता है, कैसे पता है? वेल, हमें पता है टू ए वन जो है that is equals to A four है, इसको मैं ए फोर लिखता हूँ, नॉट ए टू। तो यहाँ से आपको पता है ये रिलेशनशिप भी two A one is equals to A four अभी दिखाया था मैंने। तो इसको मैं यहाँ पे पुट कर देता हूँ। तो इसको जब मैं यहाँ पे पुट कर दूंगा तो क्या होगा अपने पास, ए फोर को मैं बेसिकली लिख देता हूँ ऐसा, T minus of mu K multiplied by N is equal to four A four, A four is what, two A one. तो ये अपने पास कुछ ऐसा आ जाएगा, T minus of mu K N is equal to eight A one, ऐसा आएगा। और नॉर्मल हमें पहले से मालूम है दैट इज फोर जी है, तो यहाँ से आप इसको ऐसा लिख सकते हो mu K into four G that is equals to eight A one, ऐसा होगा। और एक रिलेशन यहाँ से अपने पास one g minus of two t is equal to A one, ये दोनों रिलेशनशिप अपने पास आ गई। अभी देखो जो ए वन है, क्या ये हम ए वन निकाल सकते हैं जो क्वेश्चन में गिवन है उन सब चीज़ों से? वेल ऑब्वियसली निकाल सकते हैं। कैसे निकाल सकते हैं? वेल देखो, अगर वन के जी मास के बारे में बात करो तो u is equals to zero था इनिशियली, रेस्ट से रिलीज किया गया था। दूसरा जो फाइनल वेलोसिटी है that is v, that is equals to point three, ये भी गिवन है, और डिस्टेंस जो है दैट इज वन मीटर्स, वो भी गिवन है। तो ये तीन चीज़ गिवन है, आप यहाँ से आराम से एक्सेलरेशन निकाल सकते हो। कैसे? V square minus of u square is equals to two a x use करके। V कितना है? पॉइंट थ्री है, पॉइंट थ्री है, स्क्वायर करोगे तो आप पॉइंट जीरो नाइन होगा, माइनस यू जीरो है, that is equals to two a into one metres. तो यहाँ से जो आपका ए वन है वो निकल कर आ जाएगा पॉइंट जीरो फोर फाइव, इतना आपका ए वन निकल कर आ गया, that is in metres per second square. Point zero nine upon two किया मैंने, that is nothing but point zero four five. तो आपकी ए वन वहां से निकल कर आ गई। तो ये ए वन यहाँ से निकल कर आ गया आपका। तो आप यहाँ से क्या करोगे, टेंशन निकाल लोगे। देखो ऐसे one g minus of point zero four five that is equals to two t होगा यहाँ से, और इसको डिवाइड बाई टू कर दोगे आप ऐसा, g minus of point zero four five upon two कर दोगे तो दैट इज टी। ये वाली टी को आप यहाँ पे ऐसे पुट करोगे, और ये वाला जो ए है हमारे पास पॉइंट जीरो फोर फाइव उसको यहाँ पे ऐसे लिख दोगे यहाँ पे। तो अभी यहाँ पे आपके पास टी आ गया, यहाँ पे ए वन भी आ गया, तो यहाँ पे सिर्फ एक ही अननोन है दैट इज म्यू के। यहाँ से आप म्यू के निकाल लोगे, तो यहाँ से भी जो म्यू के निकालोगे that is nothing but approximately equal to point one two, same answer आएगा। तो ये था गाइस सेकंड मेथड। तो ये सेकंड मेथड आप रिलेटिवली बोल सकते हो थोड़ा इजी है। देखो कैलकुलेट तो आपको करना ही पड़ेगा, इक्वेशंस ऑफ मोशन लगाने पड़ेंगे, बट यहाँ पे कोई वर्क डन का कॉन्सेप्ट इन्वॉल्व नहीं था, तो आप पुराने कॉन्सेप्ट्स के थ्रू ही इसको सॉल्व कर सकते हो। दोनों ही मेथड से सेम आंसर आएंगे। मैं बोलूँगा आपको कि मेथड वन ही ज़्यादा प्रेफर करो, क्योंकि बहुत सारे क्वेश्चंस जो हैं आगे वो वर्क डन से ही बनेंगे। तो आप दोनों में से कोई से भी मेथड यूज़ कर सकते हो गाइस, जो भी आपको अच्छा लगे, बट आपको दोनों ही मेथड आने चाहिए, या आपके कॉन्सेप्ट को बूस्ट करेगा। तो अभी चलो नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर थ्री, ये देखो कुछ ऐसा है। Figure shows a particle sliding on a frictionless track. सबसे पहले इस बात को ध्यान देना, फ्रिक्शन है कि फ्रिक्शन नहीं है। फ्रिक्शनलेस है मतलब फ्रिक्शन नहीं है। Which terminates in a straight horizontal section. This is straight horizontal section, यहाँ पे जो टर्मिनेट कर रहा है। If the particle starts slipping from point A, यहाँ से पार्टिकल को स्लिप किया करवाया गया पॉइंट ए से, how far away from the track will the particle hit the ground? Okay, ground अपनी यहाँ है कुछ, तो जब पार्टिकल को यहाँ से स्लिप कराया गया ए से, तो वो कुछ ऐसा ट्रैवल करते हुए जाएगा, यहाँ से ऐसा जाएगा जाएगा जाएगा, और यहाँ पे आके उसकी कुछ वेलोसिटी होगी तो वो ऐसा ग्राउंड पे जाके कहीं पे गिरेगा। तो ये हमें पूछ रहा है कि how far away from the track, ये ट्रैक है उससे कितना फार पार्टिकल ग्राउंड को हिट करेगा, मतलब कहीं ना कहीं ये रेंज की बात कर रहा है ऐसे।
ये डिस्टेंस जो है ये कितना होगा, इसके बारे में पूछ रहा है ये। तो देखो यहाँ पे प्रोजेक्टाइल मोशन है, ये जैसे ही सरफेस को छोड़ेगा ये प्रोजेक्टाइल मोशन होगा। तो यहाँ पे देखो वर्क एनर्जी को प्रोजेक्टाइल के साथ कनेक्ट किया गया, आगे न्यूटन्स लॉज के साथ कनेक्ट किया गया। तो ये भी एक अच्छा सवाल है। तो ये सवाल एक्चुअली बहुत ही ईजी है, आप देखोगे तो। सबसे पहले तो यहाँ पे आपको क्या करना है, कोई भी फ्रिक्शन इन्वॉल्व नहीं है, कोई भी नॉन कंजर्वेटिव फोर्सेज इन्वॉल्व नहीं है। तो यहाँ पे हम क्या लगा सकते हैं, वेल यहाँ पे हम मैकेनिकल एनर्जी कंजर्वेशन लगा सकते हैं। अगर अर्थ और इस मतलब ब्लॉक को, ये पूरे सिस्टम कंसिडर करोगे तो ये पूरा सिस्टम जो अरेंजमेंट है उसको और अर्थ को आप एक सिस्टम कंसिडर करोगे तो जो gravity फोर्स भी होगा वो भी इंटरनल फोर्स ही होगा। और हमने ये देखा है पहले भी कि हम मैकेनिकल एनर्जी कंजर्वेशन सिर्फ इंटरनल फोर्स के केसेस में ही लगा सकते हैं, only when internal forces are involve and they are doing work. अगर एक्सटर्नल फोर्स कोई है और वो वर्क डन नहीं कर रहा है तो इट्स ओके, तब भी आप लगा सकते हो। बट एक्सटर्नल फोर्स कोई है और वो वर्क डन कर रहा है तो आप मैकेनिकल एनर्जी कंजर्वेशन नहीं लगा सकते हो, तब मैकेनिकल एनर्जी चेंज होगी। तो ये बात मैंने पहले भी बताया है। तो यहाँ पे हम चलो अर्थ को भी साथ में सिस्टम कंसिडर किए तो जो gravity फोर्स है वो भी इंटरनल फोर्स है, इसलिए हम यहाँ पे मैकेनिकल एनर्जी कंजर्वेशन लगा सकते हैं ईजिली। तो वो लगाओगे तो ये पॉइंट वन कंसिडर करूँगा मैं और ये पॉइंट टू कंसिडर करूँगा मैं। जब ब्लॉक यहाँ पे आ गया, ये ए ब्लॉक, तो वन पे क्या होगा काइनेटिक एनर्जी, वेल वहाँ से मोशन अपनी स्टार्ट हो रही है तो काइनेटिक एनर्जी जो होगा जीरो होगा, प्लस पोटेंशियल एनर्जी कितना होगा, वेल ये मैं जीरो पोटेंशियल एनर्जी लाइन ले रहा हूँ यहाँ पे, तो यहाँ पे पोटेंशियल एनर्जी कितना होगा, एम, एम तो गिवन नहीं है तो चलो मैं एम लिखता हूँ, एम जी इंटू एच कितना है, that is one, one metres given है, दैट इज इक्वल्स टू, जब ये पॉइंट टू पे आएगा तो अभी इसकी काइनेटिक एनर्जी कुछ होगी, हाफ एम वी स्क्वायर लिखता हूँ मैं, प्लस जो अभी पोटेंशियल एनर्जी होगा पॉइंट फाइव मीटर्स हाइट पे है तो M into G into point five लिखता हूँ मैं। ये यहाँ से आ, इसको लेफ्ट की तरफ लेकर आऊँ एम जी वाले टर्म को, तो कितना होगा M G into point five होगा, पॉइंट फाइव को हाफ लिखता हूँ मैं, that is equals to half M V square, ये होगा अपने पास। तो ये एम एम कैंसिल आउट हो गया, ये हाफ हाफ भी कैंसिल आउट हो गया, तो जो वी आया अपने पास that is root under G, ये वेलोसिटी आया इतना मीटर्स पर सेकंड, कहाँ पे, वेल ये पॉइंट टू पे। तो अभी इतनी वेलोसिटी यहाँ पे ऐसे रूट जी है जो एक्स डायरेक्शन की वेलोसिटी है, यू है, यू जो है that is root under G, U X मतलब एक्स डायरेक्शन की है, तो यू एक्स पता है, ये प्रोजेक्टाइल मोशन की चीज़ें आपको पता है, तो वहाँ से आप रेंज निकालो। तो देखो वहाँ से मैं रेंज कैसे निकालूंगा। अभी ये पूरा क्वेश्चन वेल ऐसा सिर्फ हो गया कि ये जो है distance this is what point five metres given है, और यहाँ से ये ऐसे कहीं गिरेगा, ये एक्स है जो हमें निकालना है, और इसकी इनिशियल वेलोसिटी एक्स डायरेक्शन में जो है वो कितनी है, रूट अंडर जी है, this much metres per second. तो यहाँ से आप क्या यूज़ करोगे, वेल, सबसे पहले तो एक्स डायरेक्शन में देखो तो एक्स इज इक्वल टू, यहाँ पे देखो जो एक्सेलरेशन है वो सिर्फ वाई डायरेक्शन में है, that is minus of G. Y direction में क्या है, माइनस ऑफ जी, डायरेक्शन दिखा दिया तो यहाँ पे प्लस लिखना पड़ेगा आपको, बट एक्सेलरेशन ऐसे लिखोगे तो that is minus of G. और जो अपनी यू है, अगर यहाँ से मैं एक्सेस कंसिडर कर रहा हूँ इस पॉइंट से, पॉइंट टू से, तो जो वाई है वो भी कितना होगा, माइनस ऑफ पॉइंट फाइव।
तो ये दोनों चीज़ हमें पता है। बट एक्स डायरेक्शन में जो एक्सेलरेशन है दैट इज़ जीरो है, तो एक्स डायरेक्शन में कोई एक्सेलरेशन नहीं है। तो आप एक्स डायरेक्शन में अगर वो सेकंड इक्वेशन ऑफ मोशन लिखोगे तो x is equals to U T, U कितना है अपने पास root under g, x direction में ही है वो u into t plus of half a x t square, but a x zero है इसलिए जो सेकंड वाला टर्म है जीरो होगा। तो यहाँ से जो एक्स आएगा that is root g multiplied by t. ये हो गया अपने पास एक इक्वेशन। अभी वाई डायरेक्शन वाला इक्वेशन लिखो, अपने पास वाई है तो y is equals to u y t. अभी देखो यू वाई टी जीरो है यहाँ पे, u जो इनिशियल वेलोसिटी वाई डायरेक्शन में जीरो है plus of half a t square, ये होगा अपने पास। तो y कितना है माइनस ऑफ पॉइंट फाइव और एक्सेलरेशन कितना है well minus of g multiplied by t square. ये टाइम ये टाइम सेम है, ये माइनस माइनस प्लस हो गया अपने पास, और ये टू अगर इस तरफ लेके जाओगे तो ये वन हो जाएगा, तो one upon g under root that is equals to t. यहाँ से टाइम आ गया, मतलब बेसिकली इतना टाइम लग रहा है इस पार्टिकल को ग्राउंड पे आने में, और जब वो ग्राउंड पे आएगा तभी तो आप रेंज निकालोगे। तो ये सेम टाइम आप यहाँ पे पुट कर दो एक्स में, तो कितना आया x is equals to root under g into time कितना है that is one upon root under g. तो root under g root under g that is cancel out, ये कितना हुआ वन मीटर्स। तो ये अपने पास आंसर हो गया। मतलब यहाँ से जो एक्स है वन मीटर्स, उस ट्रैक से एक मीटर और आगे जाकर वो ग्राउंड को टच करेगा पहली बार। तो ये आपके आंसर हो गई। तो ये देखो क्वेश्चन काफ़ी सिंपल था ये, बस आपको थोड़ा मैकेनिकल एनर्जी कंजर्वेशन यूज़ करना था, वो भी आपको टैक्टिक्स लगाकर, वो भी आपको ये सब पता होना चाहिए कि कौन कौन से फोर्सेज इन्वॉल्व है, इंटरनल है, एक्सटर्नल है, कंजर्वेटिव, नॉन कंजर्वेटिव, वो सब चीज़ें आपको पता होनी चाहिए। उसके बाद वो लगाने के बाद आपको प्रोजेक्टाइल मोशन के कॉन्सेप्ट पे आना पड़ा यहाँ पे, और प्रोजेक्टाइल मोशन के कॉन्सेप्ट भी आपको पता होना चाहिए, वरना ये क्वेश्चन सॉल्व नहीं कर पाते। इसके बाद यहाँ तक तो आप निकाल लेते वेलोसिटी, उसके बाद पता नहीं होता कि कैसे निकालूँ मैं, कहाँ पे हिट करेगा वो ग्राउंड को। तो ये भी अगेन दो कॉन्सेप्ट्स का मिक्सअप था ये, तो आपको दोनों ही कॉन्सेप्ट्स के बारे में पता होना चाहिए था गाइज इस क्वेश्चन के लिए भी। तो गाइज ये तीन बेहतरीन क्वेश्चंस थे इस वीडियो के, जो कि मैं ऐसा एज्यूम करके चलता हूँ कि आपने काफ़ी अच्छे अच्छे कॉन्सेप्ट्स की एप्लीकेशन सीखी इस वीडियो से, मतलब कैसे अप्लाई करते हैं। मैकेनिकल एनर्जी देखा हमने, वहाँ पे वर्क एनर्जी थ्योरम देखा था हमने, और एक बार फोर्थ सेकंड वाला भी देखा, वो भी बहुत ही अच्छा क्वेश्चन था गाइज। वो एक तरीके का आपका रिविजन भी हो गया पुराने कॉन्सेप्ट से। तो गाइज ये था इस वीडियो के बारे में। अभी नेक्स्ट वीडियो में हम और भी अच्छे अच्छे क्वेश्चंस के साथ आएंगे और भी अच्छे अच्छे कॉन्सेप्ट सीखेंगे गाइज। तो तब तक के लिए थैंक यू।